दोस्तों डबल फाटक पुल आज से बंद, अस्सी हजार वाहनों के रास्ते बदल जाएंगे। मुरादाबाद से डबल फाटक रेलवे पुल मरम्मत के लिए रविवार से पचहत्तर दिनों तक बंद रहेगा। अब पुल पर रोज चलने वाले करीब अस्सी हजार वाहनों के रास्ते बदल जाएंगे। ये वाहन कोहिनूर तिराहे से हनुमान मूर्ति पुल से होकर शहर में प्रवेश करेंगे। कपूर कंपनी पुल के बाद शहर दूसरे व्यस्ततम पुल के बंद होने से एक बड़ी आबादी को परेशानी का सामना करना पड़ेगा। जिला अधिकारी शैलेंद्र कुमार सिंह के अनुसार मुरादाबाद से फर्रुखाबाद मार्ग पर स्थित डबल फाटक रेलवे पुल मरम्मत के लिए बाईस जनवरी से छह अप्रैल तेईस तक यानी पचहत्तर दिन तक सभी प्रकार के सब वाहनों के लिए पूरी तरह बंद रहेगा। इस मार्ग पर पैदल भी चलना मना होगा। लाइनबी के अभियंता रेलवे लाइन ट्रैक के ऊपर काम करेंगे। पुल के बीच गैपिंग भी हो जाएगी, इस कारण पैदल रास्ता खोलना खतरनाक होगा। एस डी एम आलोक कुमार ने बताया कि जिला प्रशासन ने निर्णय लिया है कि अब संभल बिलारी के वाहन कोहिनूर तिराहे से हनुमान मूर्ति से होकर शहर में आएंगे। संभल और बिलारी की तरफ जाने वाले वाहन इसी रास्ते से आएंगे। शासन ने पुल की मरम्मत करने के लिए एक करोड़ रुपए स्वीकृत किया है। पुल की बत्तीस बैरिंग बदली जाएंगी। इसके बाद अन्य कार्यों के लिए लेने भी बजट की मांग करने के लिए प्रस्ताव तैयार कर रहा है।